Hello guys, welcome back to PC Wale YouTube channel and आज की वीडियो में हम लोग एक नजर डालने वाले हैं team group की MP33 Pro SSD पे। नाउ ये एक बजट SSD है और अगर आप लोग बजट SSD में इंटरेस्टेड हो तो ये आपके लिए एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन हो सकती है। मेरे को ये SSD सेंड करी team group ने बिकॉज मेरा रिसेंटली अगर तुमको याद हो तो पीसी में कुछ इश्यूज आ गए थे एंड मुझे लग रहा था एक नया SSD जो है वो मेरे लिए रिक्वायर्ड रहेगा, तो team group ने जो है मेरे को ये SSD भेजी और बोला कि इसकी तरफ एक नज़र डालो, ये एक बजट SSD है और ये तुमको तगड़ी परफॉर्मेंस देने वाली है। तो मैंने कहा अच्छा budget SSD है, तगड़ी परफॉर्मेंस, तो चलो इसका review किया जाए और देखा जाए कि क्या ये अपने जो भी क्लेम्स हैं उन पर खरी उतरती है नहीं उतरती। तो ना यहाँ पे यही ये team group की जो SSD है ये एक अच्छा वर्दी ऑप्शन बन जाता है बजट गेमर्स के लिए, जो लोग मूव ऑन करना चाहते हैं, अपना जो भी स्पीड है पीसी की वो इंक्रीज करना चाहते हैं बिना अपना वॉलेट खाली किए, है ना। तो ये एक वर्दी ऑप्शन है। एंड एक अफोर्डेबल NVMe होना एक आज के ज़माने में बहुत अच्छी चीज़ है, बिकॉज बहुत सारे लोग आपको बोलेंगे कि हार्ड ड्राइव से SSD में जब मूव करोगे तो आपको ड्रामेटिक परफॉर्मेंस इंक्रीज देखने को मिलेगा, आपके लोड टाइम जो है वो शॉर्ट हो जाएंगे, आपकी एप्लीकेशन जो है वो जल्दी फायर अप होंगी, आपके गेम्स जो है वो जल्दी लोड होंगे, फलाना फलाना। और ये बात सच है, अगर आप एक हार्ड ड्राइव से एक नॉर्मल SSD, सेटा वाली SSD में मूव करोगे तो आपको डिफरेंस दिखेगा और वो एक नोटिसेबल डिफरेंस है। बट ये बात भी सच है कि अगर आप एक सेटा SSD से एक NVMe SSD में मूव होगे तो भी आपको जो है वो नोटिसेबल डिफरेंस होगा, अगर वो SSD अच्छी है तो। एकदम ही बेकार SSD ले लोगे तो देन क्या ही बोले, लेकिन अगर आप एक डिसेंट SSD लोगे तो आपको नोटिसेबल डिफरेंस मिलेगा। इवन अगर आप एक नॉर्मल स्पीड्स भी कंपेयर करोगे ना, थ्योरेटिकल स्पीड्स जिन्हें बोलते हैं, तो उनमें भी जो है वो आपको ड्रामेटिक डिफरेंस देखने को मिलेगा between SATA SSD and NVMe SSD। तो NVMe SSD जो है वो अपने आप में बहुत ड्रामेटिकली फास्ट होती है, और ना केवल फास्ट होती है बल्कि उनके अंदर कोई केबल मैनेजमेंट का झंझट नहीं होता। SSDs के अंदर नॉर्मल सेटा SSD लोगे, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बेकार होती है, बट पहली बात तो फॉर्म फैक्टर बड़ा होता है, तो तुम्हारे कई सारे, अगर तुम्हारे पास ज़्यादा SSDs हैं, ज़्यादा हार्ड ड्राइव है, तो तुम्हें CABINET में गिनना पड़ेगा कि उसके अंदर कितने जो है वो केजेस हैं, कहाँ पे कहाँ पे तुम उनको लगा सकते हो। लेकिन NVMe में ऐसा नहीं है। NVMe SSD छोटी सी होती है, कोई वायर नहीं लगानी, कुछ नहीं करना, simple plug and play and you are good to go. आपको कोई टेंशन नहीं लेनी कि केबल मैनेजमेंट कैसे करना है, क्या करना है, आपको कोई टेंशन नहीं करना है कि आपको जो है वो SATA power, SATA data cable वगैरह, उसकी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Simple plug and play, easy to go. Now ये एक TLC बेस्ड SSD है और एक budget SSD का TLC बेस्ड होना चलता है बिकॉज आप कम प्राइस पे कर रहे हो, बिकॉज ये एक budget SSD एक हाई एंड SSD नहीं है, बट स्टिल यहाँ पे QLC नहीं है, TLC है, तो काइंड ऑफ एक एज इस SSD को मिल जाता है, एक प्लस पॉइंट मिल जाता है। ना इस SSD के अंदर आपको कोई भी DRAM कैश देखने को नहीं मिलती है, लेकिन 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 जैसे कि मैंने बोला budget SSD है और 99% budget SSD के अंदर आपको कोई भी DRAM कैश देखने को नहीं मिलेगी। तो, तो नाउ इसके बेंचमार्क की तरफ चल जाते हैं, चलते हैं क्रिस्टल डिस्क मार्क में और देखते हैं ये SSD परफॉर्मेंस कैसा देती है। सो, अगर आप सीक्वेंशियल स्पीड्स की बात करो तो मैंने यहाँ पे मल्टीपल रन्स लिए और आपको ऑन एवरेज यहाँ पे 2.5, 2.4 Gbps की स्पीड देखने को मिल जाएगी। एंड अगर आप रैंडम 4K की बात करो तो यहाँ पे आपको जो है वो रीड स्पीड में 55 Mbps की स्पीड देखने को मिल जाएगी एंड राइट स्पीड में आपको थोड़ी ज़्यादा, थोड़ी क्या काफ़ी ज़्यादा जो है वो 250, 240 के रेंज में जो है वो स्पीड देखने को मिल जाएंगी। प्लस मैंने जितने भी रन्स करे रैंडम रीड्स के, रैंडम राइट्स के। मैंने इसके अंदर जो है वो फोर के मूवीज़ जो है वो कॉपी पेस्ट करी, तुम्हारी जो भी बड़ी बड़ी साइज़ की फोर के ब्लू रे मूवीज़ वगैरह होती हैं, किसी भी जो है टास्क में इसने थ्रॉटल नहीं करा एंड ना तो मेमोरी एंड ना तो इसका जो कंट्रोलर जो है वो ओवरहीट हुआ, तो काइंड ऑफ ये एक अच्छी चीज़ है। एंड इसके अंदर आपको जो है पाँच साल की वारंटी भी देखने को मिल जाती है, जो कि अगेन एक और पॉजिटिव थिंग है। ना परफॉर्मेंस के मामले में ये एक गुड कंपटीशन प्रोवाइड करती है, जैसे क्रूशल की पी वन टाइप की जो SSDs हो गई उनको। और प्राइसिंग में भी मैं बोलूँगा कि अगर ये जो है वो आपको प्राइसिंग में सिमिलर दिखती है इसके वेरियंट्स क्रूशल के पी वन के आसपास के, यानी कि अगर आप देखो तो फाइव हंड्रेड जी बी का जो वर्जन होता है, five hundred, five hundred twelve G B का वर्जन, वो आपको थ्री टू फोर थाउजेंड के बीच में कहीं पे मिलता है, like thirty five hundred, like four thousand के आसपास, लाइक उतने में मिलता है। देन मैं बोलूँगा कि वर्थ इट है, आप ले सकते हो, उसके आसपास मिलता है, जितना कम मिले ऑफकोर्स उतनी अच्छी बात है। लेकिन अगर फोर थाउजेंड से ऊपर मिलता है देन मैं बोलूँगा कि थोड़ा रुक जाओ, कोई और ड्राइव जो है वो आप कंसिडर कर सकते हो, बिकॉज वहाँ पे जो है वो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो जो है वो मैच नहीं होगा। तो ये था एक क्विक शॉर्ट review इस SSD का। um, अगर तुम्हें पसंद आती है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक्स दे दूंगा, अगर तुम चाहो तो बाय कर सकते हो। team group के और भी SSDs है, लाइक इनकी कार्डेरा SSD आती है, इनके पास team group में जो है वो P C I gen four S S Ds वगैरह आती है। कई SSDs ऐसी आती है जिनके अंदर आपको हीट सिंक देखने को मिल जाएगी, इवन आपको लिक्विड कूल्ड SSD भी जो है वो team group बना देता है। और, और अगर आपको सेटा SSD चाहिए तो team group सेटा SSD भी बनाता है, इवन R G B S S Ds बनाता है। तो चेकआउट कर सकते हो, सारे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा। धन्यवाद, बाय, टेक केयर गाइस।